दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों समाजशास्त्र से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के अंतर्गत इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे अनुसूचित जाति तथा जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और महिलाओं की स्थिति और समस्याओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो आपके आगामी परीक्षाओं जैसे पीजीटी परीक्षा, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और netjrf के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अनुसूचित जाति तथा जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और महिलाओं की स्थिति और समस्याओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। सबसे पहले अनुसूचित जाति और जनजाति तथा उनकी समस्याओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, अनुसूचित जाति यानी शेड्यूल्ड कास्ट शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है देखिए, साइमन कमीशन, संविधान सभा, नेहरू समिति या फिर इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर है अनुसूचित जाति शब्द का प्रयोग सबसे पहले साइमन कमीशन के द्वारा किया गया था। और आप जान लीजिए दोस्तों, अनुसूचित जाति यानी शेड्यूल्ड कास्ट शब्द का प्रयोग सबसे पहले वर्ष 1927 में साइमन कमीशन ने किया और भारत सरकार अधिनियम 1935 में इस शब्द को सूचीबद्ध किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अनुसूचित जाति शब्द का प्रयोग सबसे पहले कब किया गया था? तो आप जानते हैं अनुसूचित जाति शब्द का प्रयोग सबसे पहले 1927 में किया गया था। तो यहाँ पर देखिए कोई भी विकल्प यहाँ पर सही नहीं है। इस प्रश्न का उत्तर, अ, स्टार मैं कर दे रहा हूँ, याद रखिएगा। 1927 में साइमन कमीशन ने दोस्तों अनुसूचित जाति शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था और भारत सरकार अधिनियम 1935 में इस शब्द को सूचीबद्ध किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस वर्ष अनुसूचित जाति परिभाषिक शब्द प्रस्तावित किया गया था? तो ऑप्शन है 1932, 1930, 1933 या 1931। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए 1932। दोस्तों वर्ष 1932 में अनुसूचित जाति शब्द को तब परिभाषित किया गया जब तीसरे गोलमेज सम्मेलन में अंबेडकर ने पृथक निर्वाचन वर्ग की मांग रखी थी। और आप जान लीजिए कि 1932 के सांप्रदायिक अधिनिर्णय यानी कम्युनल अवार्ड के अंतर्गत पृथक निर्वाचन वर्ग की बात हुई और अंबेडकर ने इस अधिनिर्णय का समर्थन किया था, किंतु गांधी जी ने विरोध किया था। गांधी जी का मानना था कि इस अधिनिर्णय से हिंदू समाज का विघटन हो सकता है। अंततः सितंबर 1932 में अंबेडकर और गांधी जी के बीच पूना समझौता हुआ था, जिसमें सामान्य हिंदू वर्ग के भीतर आरक्षण देने की बात पर सहमति हुई थी।
अगला प्रश्न है दोस्तों, साइमन कमीशन द्वारा तैयार की गई सूची में कितनी दलित जातियों के नाम शामिल थे? देखिए 410, 415, 420 या 429। तो सही उत्तर है 429 यानी 429। तो आप देख लीजिए दोस्तों, साइमन कमीशन ने 429 अस्पृश्य जातियों की सूची तैयार की, जिन्हें भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत वित्तीय सहायता उपलब्ध कराने की बात कही गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में किसने बहिष्कृत जाति पद का प्रयोग अपनी पुस्तक में अनुसूचित जातियों के लिए ब्रिटिश कालीन भारत में किया था? ऑप्शन है आपके G S Ghurye, S H Risley, J H Hutton या एम एन श्रीनिवास। तो सही उत्तर है J H Hutton, option C. दोस्तों देखिए, ब्रिटिश काल में अस्पृश्य अथवा अछूतों की बहुत समय तक दलित वर्ग कहा जाता रहा और इसी नाम से भारत में एक दलित वर्ग संघ का निर्माण भी हुआ था और इस नाम पर बहुत से व्यक्तियों द्वारा आपत्ति किए जाने के कारण वर्ष 1931 में असम के जनगणना आयुक्त ने इन्हें एक्सटीरियर कास्ट यानी बहिष्कृत जाति के नाम से संबोधित किया और हट्टन ने अपनी पुस्तक कास्ट इन इंडिया में अस्पृश्य जाति को बहिष्कृत या बाहरी जाति के नाम से संबोधित किया है। और आप जान लीजिए कि अस्पृश्य जाति के महान नेता डॉक्टर अंबेडकर ने गोलमेज सम्मेलन में इसी शब्द का समर्थन किया और सुझाव रखा कि अस्पृश्यों को हिंदू समाज से बाहर मानकर उन्हें पृथक रूप से मतदान का अधिकार दिया जाए। अगला प्रश्न है दोस्तों, सन 1931 की जनगणना में हट्टन ने अस्पृश्य जातियों को किस नाम से संबोधित किया था? तो सही उत्तर है बाहरी या बहिष्कृत जाति। तो उत्तर है 1931 की जनगणना में हट्टन ने अस्पृश्य जातियों को बाहरी जाति के रूप में संबोधित किया था। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, हट्टन के द्वारा अनुसूचित जाति के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया था? आप जानते हैं दलित, बाहरी, अस्पृश्य या निम्न जाति। तो सही उत्तर है बाहरी या फिर बहिष्कृत जाति, जिसको एक्सटीरियर कास्ट कहा जाए। हट्टन के द्वारा अनुसूचित जाति के लिए बाहरी जाति शब्द का प्रयोग किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अनुसूचित जाति के अंतर्गत कौन शामिल है आपको बताना है। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अनुसूचित जाति के अंतर्गत दोस्तों राष्ट्रपति के आदेश के तहत भारतीय संविधान में शामिल जातियां शामिल हैं। तो आप जाति जान लीजिए कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 341 के अनुसार राष्ट्रपति को ये अधिकार दिया गया है कि वो राज्य विशेष के प्रमुख से परामर्श करके एक आदेश जारी करे कि किन समूहों को राज्य के विशेष संदर्भ में अनुसूचित जाति माना जाए। इसलिए वैधानिक दृष्टि से अनुसूचित जातियां वे समूह हैं जिनका नाम एक समय विशेष के लिए अनुसूचित जाति आदेश में उल्लिखित किया गया है।
अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, टोडा जनजाति का अध्ययन किसने किया है? तो ऑप्शन है रिवर्स, वी के राय बर्मन, एल पी विद्यार्थी या एस के श्रीवास्तव। तो सही उत्तर है रिवर्स। आप देख लीजिए दोस्तों, टोडा आदिम जनजाति है और रिवर्स ने वर्ष 1904 में भारत आकर नीलगिरी क्षेत्र की टोडा जनजाति का अध्ययन किया। वर्ष 1906 में टोडा पर एक मोनोग्राफ प्रकाशित कराया और ब्रिटिश मानवशास्त्री सेलिगमैन ने श्रीलंका के बेद्दा जनजाति का क्षेत्रीय कार्य करके अपनी पुस्तक 1911 में प्रकाशित कराया था। तो भारत के दक्षिण भारत में नीलगिरी पहाड़ियों में रहने वाली टोडा जनजाति का अध्ययन रिवर्स ने किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, टोडा की श्रेणी कैसी है? ऑप्शन है आपके अनौपचारिक समाज, पारंपरिक समाज, आदिम समाज या स्वच्छंद समाज। तो सही उत्तर है टोडा की श्रेणी आदिम समाज है और टोडा एक आदिम जनजाति है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस जनजाति में बहुपति विवाह का प्रचलन नहीं है? ऑप्शन देखिए, टोडा, कोटा, नायर और गोंड। तो सही उत्तर है गोंड। दोस्तों, जिन जनजातियों में बहुपति विवाह का प्रचलन है उसमें उत्तरी और पूर्वी भारत की जनजातियां टोडा, कोटा, खस, केरल की टियान, कोट और नीलगिरी पहाड़ की टोडा, दक्षिण भारत की नायर, मालाबार की कम्मल जनजातियां और कुर्ग की पहाड़ियों पर रहने वाली जनजातियां प्रमुख हैं। तो याद रखिएगा, गोंड जनजाति में बहुपति विवाह का प्रचलन नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के जौनसार बावर की खस जनजाति में किस प्रकार के विवाह की पद्धति प्रचलित है? तो आप जान लीजिए, भारत के जौनसार बावर की खस जनजाति में बहुपति विवाह की प्रथा प्रचलित है और इसके अतिरिक्त केरल के नायर, तियान, कोटा और नीलगिरी पर्वत के टोडा जनजाति। तो याद रखिएगा, टोडा, खस, नायर, तियान, कोटा में, कोटा जनजातियों में बहुपति विवाह की प्रथा प्रचलित है। अगला प्रश्न है, नायर कौन है? तो आप जान लीजिए, नायर एक जनजाति है दक्षिण भारत की। अगला प्रश्न है, किस जनजाति में भातृक बहुपति विवाह का प्रचलन है? ऑप्शन है आपके थारू, गोंड, टोडा या भील। तो सही उत्तर है टोडा। आप जान लीजिए दोस्तों, प्रोफेसर रिवर्स के अध्ययन के आधार पर भातृक बहुपति विवाह यानी फ्रेटर्नल पोलीएंड्री की प्रथा पाई जाती है और यहाँ तक कि यदि किसी पुरुष के विवाह के बाद उसके किसी भाई का जन्म हो तब इतने छोटे भाई को भी उस स्त्री का पति मान लिया जाता है। और इस जनजाति में पितृत्व का निर्धारण सांस्कृतिक रूप से होता है। पत्नी के गर्भवती होने पर कोई एक भाई पुरुषोत्तमी संस्कार पूरा करता है और इस संस्कार के अंतर्गत पत्नी को, पत्नी का कोई एक पति पत्नी को धनुष और बाण देकर बच्चे का सामाजिक पिता होने की घोषणा करता है और खस जनजाति में भी भ्रातृक बहुपति विवाह पाया जाता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, सेवा विवाह यानी मैरिज बाय सर्विस का प्रचलन किस जनजाति में पाया जाता है? ऑप्शन है कुकी, थारू, बिरहोर या भोटिया। तो सही उत्तर है बिरहोर जनजाति में सेवा विवाह का प्रचलन पाया जाता है। सेवा विवाह उन जनजातियों में प्रचलित है जहां विवाह के लिए युवक को कन्या के माता-पिता के लिए कन्या मूल्य या जो है ब्राइड प्राइस चुकाना पड़ता है। अनेक युवक कन्या मूल्य चुकाने की स्थिति में नहीं होते, इसलिए दूसरा विकल्प ये है कि वह युवक अपने भावी ससुर के यहाँ तब तक सेवा कार्य करे जब तक इस सेवा का मूल्य कन्या मूल्य के बराबर न हो। और ये पद्धति गोंड, बिरहोर, बैगा और खस जनजातियों में पाई जाती है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, विश्व के किस महाद्वीप में वधु मूल्य प्रथा ज़्यादा प्रचलित है? तो उत्तर है अफ्रीका में। देखिए, दक्षिण अफ्रीका की धोंगा और बांटू जनजातियों में वधु मूल्य देने की प्रथा है, जिन्हें लालोबा कहा जाता है, और विवाह से संबंधित ये प्रथा अनेक लोगों को एक दूसरे से संयुक्त करती है और वह इस रूप में कि लाबोला को एकत्र करने में केवल एक व्यक्ति के अपने ही परिवार के सदस्य नहीं बल्कि उसके निकट नाते रिश्तेदार भी सहायता करते हैं। यही लाबोला वधू के भाई के विवाह के लिए या अन्य किसी निकट नाते रिश्तेदारों के विवाह में सहायता स्वरूप दे दिया जाता है और इस प्रकार विवाह संस्था के द्वारा दो परिवारों के सदस्य परस्पर संबंधित ही नहीं हो जाते बल्कि उनमें आर्थिक सहयोग भी पनपता है। तो याद रखिएगा, अफ्रीका महाद्वीप में वधू मूल्य प्रथा ज़्यादा प्रचलित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गोल गधेड़ो नामक लोक नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? तो उत्तर है भील जनजाति में। दोस्तों, जनजाति समाज में शारीरिक शक्ति का बहुत महत्व होने के कारण विवाह के लिए इच्छुक नवयुवक को अपनी शक्ति और साहस की परीक्षा देनी होती है और परीक्षा विवाह का सबसे स्पष्ट रूप गुजराती भीलों में पाया जाता है। इस जनजाति में युवक की शक्ति की परीक्षा होली के अवसर पर एक उत्सव के समय होती है, जिसे गोल गधेड़ों कहा जाता है और इस उत्सव में एक खंभे के ऊपरी सिरे पर थोड़ा सा गुड़ और एक नारियल बांध दिया जाता है और उस गांव की बहुत सी अविवाहित लड़कियां खंभे के चारों ओर घेरा बनाकर नृत्य करती हैं। लड़कियों के घेरे के बाहर अविवाहित युवक नृत्य करते हैं और इसके बाद कुछ या कुछ एक युवक लड़कियों के घेरे तोड़कर उस खंभे पर चढ़कर गुड़ और नारियल को उतार कर लाने का प्रयत्न करते हैं, जबकि लड़कियां अपनी संपूर्ण शक्ति और प्रयास से उन्हें रोकती हैं। फिर भी यदि युवक सफल हो जाता है तो उस घेरे की किसी भी लड़की से विवाह करने का अधिकारी हो जाता है। और थारू जनजाति में अनादर विवाह और नागा में हरण विवाह पाया जाता है और असम की कुकी जनजाति में परिवीक्षा विवाह पाया जाता है।
इसके अलावा कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को जान लेते हैं। मुड़िया और गोंड जनजाति में प्रत्येक गांव की सीमा पर एक युवा गृह यानी गोदुल होता है, जहां गांव के सभी अविवाहित लड़के और लड़कियां रात में निवास करते हैं। भोटिया जनजाति में युवा गृहों को रंगबंग कहा जाता है और उरांव जनजाति में खट्टा के त्यौहार पर सभी स्त्रियों और पुरुषों को स्वतंत्र यौन संबंधों का अवसर दिया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गोल गधेड़ो किस जनजाति से संबंधित है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है गोल गधेड़ो भील जनजाति से संबंधित है। अगला प्रश्न है, भारत में कुछ जनजातियों में किसी लड़की से विवाह करने से पूर्व लड़के द्वारा अपनी शक्ति सिद्ध करने की प्रथा है, इसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसको परीक्षण विवाह कहा जाता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, युवा गृह का मुख्य उद्देश्य क्या है, आपको बताना है। यौन शिक्षा, मनोरंजन, साथ रहने की भावना या उत्तरदायित्वों का सहभागी होना। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, उत्तरदायित्वों का सहभागी होना। दोस्तों कई जनजातियों में युवा गृह संबंध पाए जाते हैं, जैसे मुड़िया, गोंड। इन जनजातियों में युवा गृह जो पाया जाता है इसका उद्देश्य सब है यौन शिक्षा, मनोरंजन, साथ रहने की भावना, लेकिन इसका सबसे मुख्य उद्देश्य उत्तरदायित्वों का सहभागी होना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या जनजाति समुदाय की मुख्य समस्या नहीं है? देखिए, अज्ञानता, निरक्षरता, गरीबी या फिर महिला भ्रूण हत्या। तो सही उत्तर है महिला भ्रूण हत्या ये जनजाति समुदाय की मुख्य समस्या नहीं है। आप जान लीजिए कि जनजातियों में शिक्षा का अभाव है, वे अज्ञानता के अंधकार में जी रही हैं और अशिक्षा के कारण वे अनेक अंधविश्वासों, कुरीतियों और कुसंस्कारों से घिरी हुई हैं। आदिवासी लोग दोस्तों जान लीजिए कि आधुनिक शिक्षा के प्रति उदासीन हैं, क्योंकि यह शिक्षा उनके लिए अनुत्पादक है। आर्थिक समस्या के कारण जनजातियों में गरीबी भी है और महिला भ्रूण हत्या जनजाति समुदाय की मुख्य समस्या नहीं है, क्योंकि जनजातियों में जो है कन्या भ्रूण हत्या की समस्या नहीं पाई जाती है। अगला प्रश्न है, मातृसत्तात्मक परिवार प्रथा मानी जाती है किसके द्वारा? मुसलमानों द्वारा, ब्राह्मणों द्वारा, भीलों द्वारा या केरल के नायरों द्वारा? तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, केरल के नायरों द्वारा। दोस्तों भारत की जनजातियों में मातृसत्तात्मक परिवारों का विशुद्ध रूप देखने को मिलता है और असम की खासी और गारो जनजातियों में ये मातृसत्तात्मक परिवार का रूप देखने को मिलता है। मालाबार के नायरों में ऐसे परिवारों का रूप केवल सैद्धांतिक रह गया है और व्यवहारिक रूप से परिवार के अधिकतर अधिकार पुरुषों को ही हस्तांतरित हो गए हैं। केवल वंश नाम और उत्तराधिकार की व्यवस्था आज भी स्त्रियों के पक्ष में है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, नीचे उल्लिखित जनजातियों में कौन सी मातृवंशीय है? ऑप्शन है आपके खरिया, टोडा, खासी या संथाल। तो सही उत्तर है खासी। दोस्तों खासी जनजाति मातृवंशीय परंपरा पर आधारित है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति मातृवंशी है? देखिए ऑप्शन है आपके गोंड, खासी, भील या मुंडा। तो सही उत्तर है खासी जनजाति, ये मातृसत्तात्मक या मातृवंशीय परंपरा पर आधारित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तरवाड़ एक मातृवंशीय संयुक्त कुटुंब है जो निम्नलिखित में से किस राज्य में पाया जाता है? ऑप्शन है आपके महाराष्ट्र, केरल, असम या ओडिशा। तो सही उत्तर है केरल में। दोस्तों केरल में मातृसत्तात्मक संयुक्त परिवार पाया जाता है और ऐसे परिवारों को तारवाड़ कहा जाता है। ऐसे परिवारों में वंश का नाम माँ के वंश के नाम से चलता है और पति को पत्नी के घर जाकर रहना पड़ता है तथा संपत्ति का अधिकार स्त्री से पुत्रियों और भाई के पुत्रों को प्राप्त होता है। परिवार में कर्ता घर की बड़ी बूढ़ी स्त्री होती है जिसे काणवती कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में कौन सा स्थानीय समूह है? देखिए जाति, प्रजाति, जनजाति या संजाति। तो सही उत्तर है जनजाति। दोस्तों जाति एक सामाजिक समूह के अंतर्गत आता है, जबकि जनजाति स्थानीय समूह या स्पेशल ग्रुप का द्योतक है और जाति और प्रजाति का अंतर इन दोनों से कुछ ज़्यादा व्यापक है। प्रजाति एक प्राणीशास्त्रीय समुदाय है, इनके सदस्यों में अनेक अपरिवर्तनीय वंशानुगत शारीरिक लक्षण होते हैं, यानी शारीरिक लक्षणों के आधार पर ये वर्ग अन्य से भिन्न रहता है, जबकि जाति में ऐसा कुछ न होकर जन्म आधारित व्यवसाय, नैतिक नियम, धार्मिक नियम आदि प्रमुख लक्षण हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की अनुसूचित जनजाति नहीं है? देखिए भील, संथाल, गुर्जर या फिर हो। तो सही उत्तर है गुर्जर। दोस्तों भील, संथाल और हो भारत की अनुसूचित जनजातियां हैं, जबकि गुर्जर एक जाति है, ये जनजाति नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतवर्ष में लगभग कितनी जनजातियां हैं? 127, 237, 560 या चार सौ उनतालीस। तो ये प्रश्न 2003 की परीक्षा में पूछा गया था। तो उस समय 560 जनजातियां थीं, जबकि वर्तमान में जनजातियों की कुल संख्या जो है सात सौ उनचास है, जिसमें सर्वाधिक संख्या में जनजातियां बासठ जनजातियां ओडिशा में निवास करती हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, आदिवासी बोलियों के लिए देवनागरी लिपि के उपयोग का परामर्श किसने दिया था? तो उत्तर है जवाहरलाल नेहरू ने। दोस्तों आदिवासी बोलियों के लिए देवनागरी लिपि का उपयोग का परामर्श जवाहरलाल नेहरू ने दिया था, जबकि बेरियर एल्विन ने आदिवासी बोलियों के लिए नई लिपि के विकास की बात कही थी। देवनागरी लिपि का समर्थन नेहरू द्वारा वर्ष उन्नीस सौ बासठ में किया गया था और उन्होंने पूर्वोत्तर भारत के सभी आदिवासी समुदायों के लिए देवनागरी लिपि के उपयोग का परामर्श दिया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, एस सी दुबे ने निम्नलिखित में से कौन सी एक जनजाति का अध्ययन किया था? आपको बताना है। ऑप्शन है आपका बोंडा, भील, कमार या कोंद। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, कमार जनजाति। दोस्तों, श्यामाचरण दुबे, जिनको एस सी दुबे कहा जाता है, इन्होंने मध्य प्रदेश की स्थानांतरित कृषि करने वाली कमार जनजाति का अध्ययन करके मानव विज्ञान और समाजशास्त्री जगत में प्रवेश किया था। अगला प्रश्न है, किसने जनजाति को समान संस्कृति वाले जनसमूह के रूप में परिभाषित किया है? तो उत्तर है क्रोबर ने। दोस्तों, अल्फ्रेड लुई क्रोबर एक अमेरिकी सांस्कृतिक नृविज्ञानी थे। उन्होंने जनजाति को समान संस्कृति वाले जनसमूह के रूप में परिभाषित किया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व किसी जाति को अनुसूचित जनजाति संवर्ग में शामिल करने का निर्धारक तत्व नहीं है? ऑप्शन देखिए, भौगोलिक एकाकीपन, समुदाय का आकार, पिछड़ापन या विशिष्ट संस्कृति। तो उत्तर है समुदाय का आकार। दोस्तों, भौगोलिक एकापन, एकाकीपन, पिछड़ापन और विशिष्ट संस्कृति किसी जाति को अनुसूचित जनजाति संवर्ग में सम्मिलित करने का निर्धारक तत्व है, जबकि समुदाय का आकार इसके लिए आवश्यक नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने भारत में जनजातियों के विकास के लिए सरकार को राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क का सुझाव दिया है? ऑप्शन है G S Ghurye, D N Majumdar, N K Bose या वेरियर एल्विन। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, वेरियर एल्विन। दोस्तों, वेरियर एल्विन ने मध्य प्रदेश की बैगा जनजाति का अध्ययन किया। उन्होंने मंडला जिले की बैगा जनजातियों के बीच छः वर्ष तक रहकर अपनी पहली मोनोग्राफ वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में बैगा नाम से प्रकाशित करवाया था और उन्होंने राष्ट्रीय पार्क भू सिद्धांत प्रस्तुत किया और उन्होंने जनजातियों के उत्थान के लिए सरकार को एक राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क की स्थापना करने का सुझाव दिया है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में किसने जनजातियों की समस्याओं के समाधान के लिए राष्ट्रीय उद्यान संबंधी व्यवस्था की वकालत की है? तो आप जानते हैं वी एल्विन यानी वेरियर एल्विन ने जनजातियों की समस्याओं के समाधान के लिए राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क संबंधी व्यवस्था का सुझाव दिया है। अगला प्रश्न है, किस विद्वान ने जनजातीय समस्याओं के समाधान के लिए राष्ट्रीय उपवन की स्थापना का सुझाव दिया है? तो उत्तर है वेरियर एल्विन ने। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से किसने जनजातियों की समस्याओं के समाधान के लिए राष्ट्रीय उपवन की समस्या या राष्ट्रीय उपवन की स्थापना का सुझाव दिया था? तो ये हैं वेरियर एल्विन। अगला प्रश्न है दोस्तों, जनजातियों की समस्याओं के समाधान के लिए राष्ट्रीय उपवन स्थापित करने का सुझाव किसने दिया है? तो उत्तर है वेरियर एल्विन ने। दोस्तों, एल्विन वेरियर या वेरियर एल्विन ने राष्ट्रीय उपवन स्थापित करने की बात कही है जनजातियों के समस्याओं के समाधान के लिए।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, किसने भारत में जनजातीय विकास के लिए राष्ट्रीय उद्यान का सुझाव दिया है? तो आप जानते हैं वेरियर एल्विन, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। वेरियर एल्विन ने जनजातियों के समस्याओं के समाधान के लिए राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना का सुझाव दिया है। अगला प्रश्न है घुरिये, जो कि जी एस घुरिये ने भारतीय जनजातियों को क्या कहा है? ऑप्शन देखिए, अनुसूचित जनजाति, आदिवासी, आदिम जनजाति या फिर पिछड़े हिंदू। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, पिछड़े हिंदू। दोस्तों जी एस घुरिये ने भारतीय जनजातियों को पिछड़े हिंदू या बैकवर्ड हिंदूज कहा है। उन्होंने ऐतिहासिक प्रमाण देकर यह स्पष्ट करने का प्रयत्न किया कि अधिकांश जनजातियां हिंदू धर्म को मानती हैं, अतः वे हिंदू समाज का ही अंग हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अनुसूचित जनजातियों को किसने पिछड़े हिंदू शब्द से संबोधित किया है? तो आप जानते हैं जी एस घुरिये ने। जी एस घुरिये ने दोस्तों भारतीय जनजातियों को बैकवर्ड हिंदूज कहा है। अगला प्रश्न है, भारतीय जनजातियां पिछड़े हिंदू हैं, ये विचार किसने दिया है? तो उत्तर है जी एस घुरिये ने, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अनुसूचित जाति, जनजाति और उनकी समस्याओं के बाद आइए अन्य पिछड़ा वर्ग और उनकी समस्याओं से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, भारत में पिछड़ा वर्ग आयोग के प्रथम सभापति या अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है B P Mandal, B R Ambedkar, Kaka Kalelkar या एम के गांधी। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, काका कालेलकर। दोस्तों काका कालेलकर की अध्यक्षता में राष्ट्रपति ने 29 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को एक राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति की थी और आयोग को निर्देश दिया गया था कि वो उन कसौटियों का निर्धारण करे जिसको अपनाकर ये निर्णय लिया जा सके कि सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े लोग कौन हैं और ऐसे वर्गों की इन कसौटियों को ध्यान में रखकर एक सूची तैयार की जा सके। आयोग को ये भी निर्देश दिया गया था कि वह ऐसे सब सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों की अवस्थाओं और कठिनाइयों के बारे में मालूम करें और निम्नलिखित बारे में आयोग को सिफारिशें देने के लिए कहा गया था। पहला, संघ या कोई राज्य सरकार ऐसी कठिनाइयों को दूर करने के लिए या उनकी दशा में सुधार के लिए क्या कदम उठाए, क्या सहायता उपलब्ध कराई जाए। और आयोग ने अपने कार्य को पूरा करने में दो वर्ष का समय लिया और 2399 जातियों और समुदायों की सूची तैयार की और सामाजिक और आर्थिक विकास के कई उपाय सुझाए। भारत की लगभग 70% जनसंख्या को पिछड़ा करार दिया गया और पिछड़े वर्ग के लिए जिन कसौटियों के आधारों का सुझाव दिया गया उनमें जाति सोपान में निम्न सामाजिक स्थिति, शैक्षणिक प्रगति का अभाव, सरकारी सेवा में अपर्याप्त प्रतिनिधित्व और व्यापार और उद्योग के क्षेत्र में अपर्याप्त प्रतिनिधित्व इसमें शामिल था। और आप जान लीजिए कि पिछड़े वर्गों की सूची बनाने में जाति को प्रमुख कारक माना गया था और आयोग का मत था कि जातिग्रस्त समाज की समस्याओं को सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से कमजोर वर्गों को बढ़ावा देकर कम किया जा सकता है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों में आप जान लीजिए कि जनता पार्टी ने वर्ष 1977 के अपने चुनाव घोषणा पत्र में जातीय असमानताओं को समाप्त करने का उल्लेख किया गया था, जिसके तहत लोकसभा के एक सदस्य बीपी मंडल की अध्यक्षता में पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति की गई थी। और पिछड़े वर्ग शब्द का संदर्भ सबसे पहले वर्ष 1917-18 में देखने को मिलता है। 1930-31 में इसका उपयोग विशिष्ट रूप में किया गया था और 1937 में ट्रावणकोर राज्य ने शैक्षणिक और आर्थिक दृष्टि से सभी पिछड़े समुदायों के लिए पिछड़े समुदाय शब्द का प्रयोग किया। और भारत के संविधान के अनुसार पिछड़े वर्ग का आधार नागरिकों के सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़ापन होना है। अनुच्छेद 340 जो भारतीय संविधान के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति को अधिकार है कि वो एक आयोग की नियुक्ति करके देश के विभिन्न भागों में पिछड़े वर्ग की दशा की जानकारी करके रिपोर्ट ले। और देखिए अनुच्छेद पंद्रह चार और सोलह के अंतर्गत राज्य सरकारें भी आयोगों की नियुक्ति करके विभिन्न पिछड़ी जातियों की आर्थिक और शैक्षणिक समस्याओं की जानकारी ले सकती हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में पिछड़ा वर्ग आयोग का प्रथम सभापति कौन था? तो ये थे दोस्तों काका कालेलकर, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए पिछड़े वर्ग के आधारों पर ध्यान दीजिए। पहला है जातीय संस्तरण में निम्न स्थिति, शिक्षा के क्षेत्र में पिछड़ापन, सरकारी नौकरियों में अपर्याप्त प्रतिनिधित्व और व्यापार वाणिज्य और उद्योग में अपर्याप्त प्रतिनिधित्व। तो इसमें से कौन सा दोस्तों ये आपको बताना है कि पिछड़े वर्ग के आधार कौन-कौन हैं। तो दोस्तों ये सभी पिछड़े वर्ग के आधार हैं। आपसे पूछा गया है कि ये आधार किसने दिए हैं, तो काका कालेलकर ने। काका कालेलकर ने पिछड़ेपन के ये सभी आधार दर्शाए हैं। अगला प्रश्न है, काका कालेलकर कमीशन के अनुसार पिछड़े वर्गों के निर्धारण का मापदंड क्या है? तो सही उत्तर है पिछड़े वर्ग के मापदंड का आधार जाति है। और काका कालेलकर समिति ने, आयोग ने जाति के पिछड़ेपन के कई आधारों की जो है उद्घोषणा की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, काका कालेलकर आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो आप जानते हैं उन्नीस सौ तिरपन में, और इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट 1955 में दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान में पिछड़े वर्ग का आधार क्या है? तो आप जान लीजिए, भारतीय संविधान में पिछड़े वर्ग का आधार सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ापन है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सन 1977 में जनता पार्टी सरकार द्वारा अपने चुनाव घोषणा पत्र में आरक्षण देने संबंधी वादे के अनुरूप पिछड़े वर्गों के लिए जिस आयोग का गठन किया गया था उसके अध्यक्ष कौन थे? तो उत्तर है एक लोकसभा के एक सदस्य बीपी मंडल, तो बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल थे दोस्तों। इनके अध्यक्षता में जनता पार्टी सरकार ने पिछड़े वर्ग के लिए एक मंडल कमीशन नियुक्त किया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, मंडल कमीशन द्वारा ओबीसी की सूची में कितनी जातियां शामिल की गई थीं? ऑप्शन देखिए, तीन हज़ार चार सौ सैंतीस, तीन हज़ार पाँच सौ पैंतालीस, दो हज़ार आठ सौ तेईस या तीन हज़ार दो सौ पैंतीस। तो आप जान लीजिए दोस्तों, इसमें से कोई उत्तर सही नहीं है, क्योंकि तीन हज़ार सात सौ तिरालीस, देखिए थ्री फोर सेवन थ्री इतनी जातियां शामिल की गई थीं, तो ये विकल्प आप में कोई नहीं है। इस प्रश्न का उत्तर स्टार है, लेकिन सैंतीस तिरालीस जातियां बीपी मंडल की, बीपी मंडल कमेटी में शामिल की गई थीं। और आप जान लीजिए कि मंडल कमीशन का गठन उन्नीस सौ उन्यासी में तत्कालीन जनता पार्टी सरकार द्वारा किया गया था और इसके अध्यक्ष बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल थे। इस आयोग का कार्य सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़ों की पहचान करना था और मंडल कमीशन ने देश की चौवन प्रतिशत जनसंख्या को ओबीसी माना था, जिसमें तीन हज़ार सात सौ तिरालीस जातियां थीं। अगला प्रश्न है दोस्तों, केंद्र सरकार द्वारा गठित बीपी मंडल की अध्यक्षता में पिछड़ा वर्ग आयोग बना था। तो आप देख लीजिए कि केंद्र सरकार द्वारा गठित बीपी मंडल की अध्यक्षता में पिछड़ा वर्ग आयोग उन्नीस सौ उन्यासी में बना था। यहाँ पर निकटतम आंसर उन्नीस सौ उन्यासी है। मंडल कमीशन की योजना मोरारजी देसाई सरकार में वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में बनी थी और जिसका भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चालीस के अनुच्छेद पंद्रह और सोलह की स्थिति का पता लगाना था और ये निर्णय राष्ट्रपति कार्यालय द्वारा एक जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी को लिया गया था। मंडल कमीशन की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के नेतृत्व में जनता पार्टी सरकार द्वारा की गई थी। तो यहाँ पर देख लीजिए, उन्नीस सौ उन्यासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जनता पार्टी सरकार द्वारा बीपी मंडल कमीशन की स्थापना की गई थी। और दोस्तों, इसके मुखिया तत्कालीन सांसद बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल थे। आयोग ने अपनी रिपोर्ट इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी को प्रस्तुत की और आयोग ने ग्यारह क्षेत्रों या सूचकों को स्वीकार किया, जिसमें मुख्यतः तीन वर्ग सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक में बांटा था। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, मंडल आयोग ने पिछड़े वर्गों के चयन के लिए किसे महत्वपूर्ण माना है, आपको बताना है। तो उत्तर है, मंडल आयोग ने पिछड़े वर्ग के चयन के लिए सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक आधारों पर पिछड़े वर्ग की पहचान की है। अगला प्रश्न है, सरकारी सेवा में पिछड़े वर्गों के लिए स्थानों के आरक्षण का प्रतिशत क्या है? तो आप जानते हैं सत्ताईस परसेंट यानी सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण है। और उच्चतम न्यायालय ने बीपी मंडल आयोग पर अपना निर्णय पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ बानवे को दिया। उसने पिछड़ी जातियों वर्गों के लिए सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया है, लेकिन इस नीति में परिवर्तन के लिए कुछ निर्देश दिए हैं। इन निर्देशों को स्वीकार करते हुए नरसिंहा राव सरकार ने आठ सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को लगभग बारह सौ पिछड़ी जातियों और वर्गों के लिए केंद्रीय सरकार और सार्वजनिक उद्यमों में सत्ताईस प्रतिशत आरक्षित कोटा को स्वीकार करने की घोषणा की है।
अगला प्रश्न है, पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष कौन था जिसने अन्य पिछड़े वर्गों के लिए 27 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान रखा था? तो ये थे वीपी मंडल। अगला प्रश्न है दोस्तों, पिछड़े वर्ग की समस्याओं के निदान में सबसे अधिक पहल की है किसने? समाज नीति निर्माताओं ने, जगत गुरु शंकराचार्य ने, नेल्सन मंडेला ने या व्यापारियों ने? तो सही उत्तर है समाज नीति निर्माताओं ने। दोस्तों, पिछड़े वर्ग की समस्याओं के निदान में सबसे अधिक पहल समाज नीति निर्माताओं ने की है। भारतीय संविधान में अन्य पिछड़े वर्गों को सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के रूप में वर्णित किया जाता है और भारत सरकार उनके सामाजिक और शैक्षणिक विकास को सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है। उदाहरण के लिए अन्य पिछड़े वर्ग सार्वजनिक क्षेत्र के रोजगार और उच्च शिक्षा में 27 प्रतिशत आरक्षण के हकदार हैं। अब आइए पिछड़े वर्ग के बाद दोस्तों महिलाओं या भारतीय स्त्रियां और उनसे संबंधित समस्याओं के बारे में देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, आप देखिए कि भारतीय इतिहास के किस युग को स्त्री जाति के लिए काला युग कहा जाता है। ऑप्शन है वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल, मध्यकाल या आधुनिक काल। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी मध्यकाल। दोस्तों आप जान लीजिए कि मध्यकाल जो है ये सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी तक का माना जाता है और इस काल में स्त्रियों की स्थिति में बहुत अधिक ह्रास हुआ था। और आप जान लीजिए कि ये सच है कि ग्यारहवीं शताब्दी के आरंभ में भारतीय समाज पर मुस्लिमों का प्रभाव बढ़ा था और भारतीय संस्कृति की रक्षा करना आवश्यक हो गया, लेकिन स्त्रियों को समस्त अधिकारों से वंचित करके संस्कृति की रक्षा करने का औचित्य जो है इसमें समझ में नहीं आता है। और इस काल में रक्त की पवित्रता पर इतना संकीर्ण इतना संकीर्ण कर दिया गया कि लड़कियों का विवाह नग्निका यानी पाँच छः वर्ष के रूप में ही कर देना उचित समझा जाने लगा। पर्दा प्रथा, सती प्रथा, पुनर्विवाह निषेध, स्त्रियों को शिक्षा से वंचित रखना और लड़कियों को संपत्ति के उत्तराधिकार से वंचित रखना, ये इस युग की तमाम कुरीतियाँ थी। और इस युग में स्त्री जाति के लिए इस युग को काला युग कहना उपयुक्त है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में स्त्रियों की परिस्थिति से संबंधित निम्न कथनों में से सही कथन का चयन कीजिए। तो स्त्री शिक्षा और स्त्रियों की सामाजिक परिस्थिति के बीच एक सकारात्मक सहसंबंध है। सन उन्नीस सौ बयासी में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की गई, तो ये गलत है, 1992 में की गई थी। इस्लाम का दर्शन स्त्रियों की आर्थिक स्वतंत्रता को सबसे अधिक महत्व देता है, तो दोस्तों ये गलत है क्योंकि ये इस्लाम दर्शन स्त्रियों की आर्थिक स्वतंत्रता को महत्व नहीं देता है। और तीसरा है, जनजातियों में पितृसत्तात्मक परिवार बढ़ने के साथ ही स्त्रियों की स्वतंत्रता बढ़ती जा रही है, तो पितृसत्तात्मक परिवार में पुरुषों की स्थिति मजबूत होती है न कि स्त्रियों की, तो इसलिए कथन तीन भी गलत है। पहला कथन आपका सही है कि स्त्री शिक्षा और स्त्रियों की सामाजिक परिस्थिति के बीच एक सकारात्मक सहसंबंध है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, घरेलू हिंसा महिलाओं की सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो ऑप्शन है 2003, 2005, 2007 या 2009। तो सही उत्तर 2005 में। दोस्तों आप देखिए, घरेलू हिंसा से महिलाओं की सुरक्षा अधिनियम वर्ष 2005 में पारित किया गया और ये अधिनियम जम्मू कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण भारत पर लागू किया गया। ये गजट महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा 17 अक्टूबर 2006 को अधिसूचित किया गया था और 26 अक्टूबर 2006 को लागू किया गया। इसका उद्देश्य घरेलू हिंसा झेल रही महिलाओं को तत्काल और आपातकालीन राहत पहुंचाना और ये कानून महिलाओं को घरेलू हिंसा से बचाता है। अगला प्रश्न है, घरेलू हिंसा के विरुद्ध सर्वाधिक आवश्यकता किसकी है? तो सही उत्तर है घरेलू हिंसा अधिनियम या घरेलू हिंसा के विरुद्ध सर्वाधिक आवश्यकता दोस्तों घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 की जागरूकता से है, ताकि सभी महिलाएं इसके प्रति जागरूक हो जाएं और उनके प्रति घरेलू हिंसा में कमी आए। अगला प्रश्न है, भारत में वर्तमान में महिलाओं की जीवित रहने की औसत आयु कितनी है? तो उत्तर है उनहत्तर दशमलव छः वर्ष। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों महिलाओं के जीवित रहने की औसत आयु उनहत्तर दशमलव छः वर्ष है और राष्ट्रीय स्तर पर पुरुषों के लिए जन्म के समय जीवन प्रत्याशा अड़सठ दशमलव चार जबकि महिलाओं के लिए इकहत्तर दशमलव एक अनुमानित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद महिलाओं की सामाजिक स्थिति में सुधार हुआ है। दूसरा है कि भारत में महिलाओं की शिक्षा में वृद्धि हुई है। तो दोस्तों आप देख लीजिए कि इसमें क और ख दोनों सही हैं और ख वास्तव में क की उपयुक्त व्याख्या भी करता है। ये एक तरह से कथन कारण से संबंधित प्रश्न था। और आप देख लीजिए दोस्तों, भारत में स्वतंत्रता के बाद स्त्रियों की स्थिति में सुधार करने के महत्वपूर्ण प्रयत्न हुए हैं, लेकिन स्वतंत्रता के बाद स्त्रियों की सामाजिक आर्थिक स्थिति में जो परिवर्तन हुआ है उसका संपूर्ण विश्व कल्पना तक नहीं कर सकता था। श्रीनिवास ने पश्चिमीकरण, लौकिकीकरण और जातीय गतिशीलता को इन परिवर्तनों का मुख्य कारण माना है। इसके अतिरिक्त स्त्रियों में शिक्षा का प्रसार होने, औद्योगिकरण के फलस्वरूप भी उन्हें आर्थिक जीवन में प्रवेश करने का अवसर मिला। इसलिए क और ख दोनों सही हैं और ख वास्तव में क की उपयुक्त व्याख्या करता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें समाजशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अंतर्गत आपने अनुसूचित जाति और जनजाति, अन्य पिछड़े वर्ग, महिलाओं की स्थिति और उनकी समस्याओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ा, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।